असलामेकुम फ्रेंट्स मेरा नाम यासिर है दोस्तों आप मेरी वीडियो को लाइक और शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मैं आपके वीडियो में बनाता हूं तो दोस्तों आप मेरी वीडियो में देख रहे हैं यहां पे मेरी कालूनी है कोक्टेल की शुबा सुबा का यह टाइम है यह कॉक्टेल बेठे में सुबा सुबा का टाइम है मैं इसे नहीं हुआ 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 है तो यहां से हवां गुजर होता है तो इसलिए यहां पर डगता हूं ऐख तरीके से कि थोड़ी देर में इनको अठा दूंगा और यहां पे मेरे एक पेर यह करीम का और एक पेर नीचे यह तो यह कम यह लाइट मैं भी आपको दिखाता हूं दोपेर मेरे यहां पे जो कर बेमार एक का जूरा हूं अब यह गाइसमें गूए दोस्तों अपने ब्र'd का क्यार लखे रह के कर सरलियों में मोसम में इनको हवा लगने से बचाइए रहे मैंने भी इनको डखता हूं और जैसे यासे दिन चढ़ता जाएगा तो मैं इनको इनके चाहरे बढ़ पर नंस पर बाकि जो है कालुनी से ज्यादा जो बैस जो रहता है सेप्रेड जो है केजिस वो ज्यादा बैस रहते हैं और मैं इस कालोनी को तकरीबन साल मैंने रखा है लेकिन यहां पर बड्स चल नहीं सके तो अब मैं जो हूँ इसको यहां से रिमूफ कर रहा हूं तो रिमूफ करने के बाद फिर मैं इसको तो यह दखाने का मकसद यह था कि मैं आपको कालूनी अपनी दखाना चाहता था खतम करने से पहले तो मैं अपने दोस्तों के साथ यह टिप भी शेयर करूंगा कि आप अपने बर्ड्स को अगर कॉक्टेल वेर आपने रखे हुए तो उनको कालूनी से जयादा आप सेपरेट रखने के सब्सक्र लिए निका मैं तो मैंने कालूनी में भी रखे हैं गेज रख दूँगा यहाँ पर तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप मेरी वीडियो इसको लाइक और शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैक्क्यों वेरी मच्छ अल्ला आफिस